Hello friends, मैं pharmacist Pranjali Satpute Indian online pharmacy इस medicine चैनल पर आप सभी का स्वागत करती हूं। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे clopgcream के बारे में, जिसमें कि आपको clobetasol propionate and gentamicin यह दो ड्रग एक साथ कॉम्बिनेशन में देखने को मिलते हैं। दोस्तों, इस क्रीम में जो क्लोबेटासोल है यह एक प्रकार की स्टीरॉयड medicine है। मतलब ये एक ऐसी दवा है जो स्किन पर होने वाली दांत खाज खुजली और साथ ही स्किन पर जो इन्फ्लामेशन सूजन रहती है उसे कम करने का काम ये दवा करती है। और इसमें जो सेकंड ड्रग है जेंटामाइसिन, यह एक प्रकार की एंटीबायोटिक medicine है जो बैक्टीरियल इन्फेक्शन को ख़त्म करने का काम करती है। मतलब स्किन पर दांत खाज खुजली के साथ कोई बैक्टीरियल इन्फेक्शन हुआ है जिसके कारण दांत खाज खुजली हो रही है, तो ऐसी कंडीशन में भी ये क्रीम काफ़ी अच्छा वर्क करती है, काफ़ी अच्छा रिजल्ट दिखाती है। सो, दोस्तों, आगे हम इस वीडियो में इस क्रीम के बारे में पूरे विस्तार में जानकारी लेंगे कि मतलब इस clopgcream को किन किन परेशानियों में, स्किन प्रॉब्लम्स में इसका इस्तेमाल किया जाता है, यानी कि इस क्रीम के यूजेस क्या है, Dosage क्या है, साइड इफ़ेक्ट, प्रिकॉशन, इन सभी के बारे में पूरी विस्तार में जानकारी लेंगे। और साथ ही हम ये भी जानेंगे कि क्या ये क्रीम सच में गोरा बना देती है, क्योंकि दोस्तों बहुत सारे लोग इस क्रीम को as a fairness cream की तरह इसका इस्तेमाल करते हैं। तो इसके बारे में बात करेंगे कि मतलब स्किन को गोरा बनाने के लिए इस क्रीम का इस्तेमाल करना सही है या गलत। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले हम बात करते हैं इस क्रीम के कंपोजिशन के बारे में। तो दोस्तों, इस क्रीम में आपको clobetasol propionate zero point zero five की परसेंट की स्ट्रेंथ में देखने को मिलता है एंड जो सेकंड ड्रग है जेंटामाइसिन, तो ये यहाँ पर आपको ज़ीरो पॉइंट टेन परसेंट की स्ट्रेंथ में देखने को मिलता है। इसके अलावा दोस्तों, इस क्रीम में आपको क्लोरोक्रिसोल भी देखने को मिलता है जो कि ज़ीरो पॉइंट टेन परसेंट की स्ट्रेंथ में यहाँ पर मौजूद है। दोस्तों, उपयोग जानने से पहले एक बार नीचे का रेड वाला सब्सक्राइब बटन जरूर दबाइएगा। इससे क्या होगा, हमारे इस चैनल पर आगे medicine से रिलेटेड जितने भी वीडियोस अपलोड होंगे वो सबसे पहले आपको देखने को मिलेंगे और वो भी बिल्कुल फ्री में। तो चलिए अब बात करते हैं इस clopgcream के उपयोग के बारे में। तो दोस्तों, इसके उपयोग की बात की जाए तो इस क्रीम को मुख्य रूप से दांत खाज खुजली में किया जाता है इसका इस्तेमाल। मतलब यदि किसी व्यक्ति के त्वचा पर दांत खाज खुजली हो रही है तो ऐसे कंडीशन में इस क्रीम का उपयोग किया जाता है। जैसे कि skin redness, dryness, eczema, psoriasis, skin पर स्वेलिंग वगैरह हो या फिर किसी प्रकार की कोई फंगल इन्फेक्शन हुआ हो जिसके कारण दांत खाज खुजली हो रही है, या फिर प्राइवेट पार्ट में होने वाली खुजली हो, तो इन सभी कंडीशंस में डॉक्टर द्वारा इस clopgcream को प्रिस्क्राइब किया जाता है। दोस्तों, ऐसे में ये दवा बहुत ही अच्छा वर्क करती है, बहुत ही अच्छा रिजल्ट दिखाती है।
तो दोस्तों बहुत सारे लोग क्या करते हैं, इस क्रीम को एज ए फेयरनेस क्रीम की तरह इस्तेमाल करते हैं, त्वचा को गोरा बनाने के लिए इसका इस्तेमाल करते हैं। तो दोस्तों जब आप ये क्रीम अपने हाथ पाँव पर लगाते हैं या फिर फेस पर अप्लाई करते हैं तो आपकी जो स्किन है वो तो गोरी हो जाती है, लेकिन दोस्तों इसके बहुत सारे साइड इफ़ेक्ट आपको देखने को मिल सकते हैं, क्योंकि इस क्रीम को लंबे समय तक इस्तेमाल करने से आपकी जो स्किन है, आपकी जो त्वचा है वो पतली हो जाती है, लूज़ हो जाती है, जिसके कारण आपको आगे चल के बहुत सारे स्किन प्रॉब्लम्स देखने को मिलते हैं। और दोस्तों इस क्रीम को लगाने से आपको जो फेयरनेस मिला है वो कोई परमानेंट नहीं रहता, मतलब जैसे ही आप इस क्रीम को लगाना बंद कर देंगे तो उसी टाइम आपकी जो स्किन है वो पहले की तरह नेचुरल टोन में दिखने लगेगी। सो, इस क्रीम को कभी भी गोरा बनाने के लिए इसका इस्तेमाल ना करें, सिर्फ डॉक्टर के सलाह पर ही इस क्रीम का इस्तेमाल करें। क्योंकि दोस्तों कुछ लोग इस क्रीम को बहुत ही ज़्यादा मात्रा में बहुत ही लंबे टाइम तक इसका इस्तेमाल करते हैं और बाद में उनका बहुत ही बुरा हाल हो जाता है, क्योंकि दोस्तों ये क्रीम आपके त्वचा को गोरा बना देती है और साथ ही स्किन को पतला भी बना देती है। स्किन पर बहुत सारे प्रॉब्लम्स देखने को मिलते हैं और इन साइड इफ़ेक्ट के कारण जैसे ही वो लोग इस क्रीम को लगाना बंद कर देते हैं तो तभी भी उनको बहुत सारे प्रॉब्लम्स देखने को मिलते हैं। उनकी स्किन ब्लैक होने लगती है, पतली होने लगती है, साथ ही त्वचा पर खुजली, रूखापन, सूखापन, रेडनेस, जलन, ये सारे प्रॉब्लम्स देखने को मिलते हैं। तो फिर वे लोग चाहकर भी इस क्रीम को ना ही बंद कर सकते हैं और ना ही इस क्रीम के साइड इफ़ेक्ट को ओवरकम कर पाते हैं। सो, दोस्तों इस क्रीम को कभी भी गोरा होने के लिए इसका इस्तेमाल ना करें। आपको आपकी स्किन तो गोरी तो होगी नहीं और साथ ही आपको बहुत सारे प्रॉब्लम्स देकर जाएगी ये क्रीम। सो, इसे सिर्फ इसके जो भी स्किन प्रॉब्लम्स वगैरह रहते हैं, डिसीज रहते हैं, तो उस कंडीशन में ही डॉक्टर की सलाह पर इसका इस्तेमाल करें। अदरवाइज़ इस क्रीम को गोरा बनने बनाने के लिए या फिर स्किन को लाइट बनाने के लिए इसका इस्तेमाल कभी भी ना करें। तो चलिए अब बात करते हैं इस क्रीम के Dosage के बारे में। तो दोस्तों Dosage की बात की जाए तो इस क्रीम को हमेशा डॉक्टर की सलाह पर ही इसका इस्तेमाल किया जाता है। नॉर्मली इसे फंगल इन्फेक्शन में या फिर किसी अन्य सीवियर स्किन प्रॉब्लम्स में जब डॉक्टर द्वारा इसे प्रिस्क्राइब किया जाता है तब इस क्रीम को एकदम से नहीं छोड़ा जाता, मतलब इसका जो डोज है वो कम कम करके छोड़ा जाता है। मतलब पहले सात दिन तक इस क्रीम को दिन में दो बार लगाने की सलाह दी जाती है, उसके बाद अगले सात दिन इस क्रीम को दिन में सिर्फ एक बार लगाया जाता है और उसके बाद अगले सात दिन इस क्रीम को एक दिन छोड़ के इसका इस्तेमाल किया जाता है। ध्यान रहे दोस्तों इस क्रीम को एक महीने से ज़्यादा टाइम तक इसका इस्तेमाल ना करें, क्योंकि इसमें जो ड्रग है वो एक प्रकार की स्टीरॉयड medicine है, जिसके कारण आपको आगे चल के बहुत सारे साइड इफेक्ट देखने को मिल सकते हैं। तो चलिए दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। I hope you like this video. If so then don't forget to like, share, comments and of course subscribe our YouTube channel Indian Online Pharmacy for medicine and health related videos. Thank you, thank you for watching.